तो फ्रेंड्स, आज हम Bihar board का class 10th का संस्कृत का जो आपका सेंटअप एग्जाम होने वाला है, तो संस्कृत का हम paper लेके आ चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपका आपका सेट ए रहेगा, ठीक। सभी का सेंटअप में से जो सेट रहता है उसका आपका ए ही रहता है, ठीक। उसके बाद आपका 10 सेट में डिवाइड हो जाएगा, जो मेन एग्जाम होगा इसमें ए ही रहेगा, ठीक। तो आपका 105 क्वेश्चन कोड रहेगा, paper कोड, ठीक, जो आपका क्वेश्चन बुक लिस्ट रहेगा। तो ये देख सकते हैं आपका सेंटअप एग्जाम 2023 का paper है, ठीक। यहाँ पे सभी क्वेश्चन आप हम आपका लेके आ चुके हैं, एकदम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका लिए, ठीक। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और सभी सब्जेक्ट का जो वीडियो है डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है उसका लिंक, या, या आप चैनल के playlist में जाइएगा, वहाँ से आपको एक playlist मिलेगा सेंटअप एग्जाम का, टोटल आपका वहाँ paper मिल जाएगा, ठीक। तो ये पूरा वीडियो को आप हो सके तो कॉपी में लिख लीजिएगा पूरा क्वेश्चन को, ठीक। पूरा क्वेश्चन को लिख के आप पूरा याद कर लीजिएगा। मेन एग्जाम जो आपका होगा उसमें से बहुत क्वेश्चन आएगा उसमें, ठीक, इस paper में से, ठीक। तो पूरा क्वेश्चन को आप कॉपी में लिख के याद कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से बढ़ते हैं हम। चलिए कुछ आपको हम बता दें कि क्वेश्चन नंबर 1 से 100 तक आपको रहेगा, जिसमें से आपको केवल आपको 50 क्वेश्चन ही आपको बनाना होगा, ठीक। हम ऑफलाइन जो होता है ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं, तो ऑफलाइन भी ये क्वेश्चन जो है टोटल बच्चों को हम बता दिए हैं, ठीक। तो यूट्यूब पे भी सोचे कि यूट्यूब पर भी बच्चों को हम बता देते हैं पूरा 100 क्वेश्चन को, ठीक। तो 100 क्वेश्चन को हो सके तो कॉपी में लिख लीजिएगा और 100 को याद कर लीजिएगा। और मेन एग्जाम में भी आपका ये पूरा क्वेश्चन आपका टकराने वाला है, ठीक। और एग्जाम देके कमेंट में बताइएगा आपका कितना क्वेश्चन इससे लड़ा था, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका कि सांख्य दर्शन के प्रवर्तक आचार्य हैं, प्रवर्तक आचार्य हैं। देखिए ये पूरा जितना भी बताया हुआ है रेड पेन से, ये पूरा हम क्लासरूम में चलाए हुए हैं, ठीक। तो ये क्लासरूम में भी हम पूरा बच्चों को बताए थे ये वाला। इसका पहला का आंसर क्या हो जाने वाला है, तो कपिल हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। चलिए 100 क्वेश्चन को हम बारीकी से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है आर्यभट्टियम किसकी रचना है, तो किसकी रचना है, रचना है तो आर्यभट्ट की हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होने जा हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है डिप प्रत्यय किस पद में है, तो किस पद में है, तो श्रीमती में डिप प्रत्यय है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। 4 नंबर क्वेश्चन है आपका कि लघु जोड़ तपम तब तमप से कौन सा पद बनेगा, तो कौन सा पद बनेगा, तो लघुतम मम बनेगा, ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है आपका कि प्रदाय, प्रदाय में कौन सा प्रत्यय है, तो प्रदाय में लय, लय प्रत्यय है, ठीक। जो प्रत्यय होता है वो पीछे होता है, हम पिछले वीडियो में बताए थे, ठीक। जो पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके आप चैनल में जाके आप देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है आपका कि भव किस लकार का रूप है, तो भव जो है वो लोट लकार का रूप रूप है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 की ओर बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सात है आपका, बालक शब्द के समान किस शब्द का रूप चलेगा? रूप चलेगा तो ये आपका हो जाएगा फल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फल नहीं होगा, इसका देव हो जाएगा। बालक जोड़ बालक में जैसा देव चलेगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे सी लिखा हुआ है, देख लीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है आपका कि निर, निर्माणम निर्माणम में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग आगे लगता है, निर जोड़ मानम, तो निर कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन है आपका कि सीतारामम अनुगच्छति अनुगच्छति वाक्य में प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किस सूत्र के अनुसार हुआ? तो आपका हो जाएगा कर्तरी प्रथमा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है, राज्य राज्ञ पुत्र का समस्त पद क्या होगा? समस्त पद क्या हो जाएगा कि रा, राजपुत्र हो जाएगा, ठीक। राजा के पुत्र को राज्य पुत्र कहते हैं, ठीक। ऑप्शन नंबर सी डी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि संधि में स्वर संधि के विकार विकार मतलब परिवर्तन होता है, तो आपका हो जाएगा व्यंजन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है आपका कि यद्यपि में किस किन किन वर्णों की संधि हुई है, तो इसका हो जाएगा ई जोड़ और ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है, तो उदाहरण कौन सा है? निरोग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि संस्कृता साहित्य का विग्रह क्या होगा, तो इसका क्या हो जाएगा? संस्कृतस्य साहित्यम, ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, वेदांत दर्शन के प्रवर्तक कौन है? वेदांत दर्शन के बदरायन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, अशांति के निवारण का उपाय किस किस पाठ में वर्णित है? तो ये आपका विश्व शांति पाठ में वर्णित है, ठीक। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, किसे असहिष्णुता जन्म लेती है? तो अशांति से असहिष्णुता जन्म लेती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि परपीड़म से क्या होता है? परपीड़म से आत्मा नाश होती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किससे शांति होती है? किससे शांति होती है? तो परोपकार से, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि एक जोड़ एकम की की संधि क्या होगी? तो एकाएक एकाएकम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। तो सौ क्वेश्चन को आप कॉपी में लिख लीजिएगा, सौ क्वेश्चन को कॉपी में लिख के याद कर लीजिएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस की ओर बढ़ते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है किस किस पद में स्वर संधि नहीं है? स्वर संधि नहीं है तो कश्चित हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं, किस समास किस समास का प्रथम पद अव्यय होता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अव्यय भाव। क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं, तेईस नंबर क्वेश्चन है, उपनगरम का विग्रह क्या होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऊपरी नगरम। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं, चौबीस नंबर क्वेश्चन है, बिना अव्यय के योग में कौन सी विभक्ति नहीं होती है? तो यह हो जाएगा पंचमी विभक्ति नहीं होती, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि उदिते सूर्य सह सनानी सनाति वाक्य में सप्तमी विभक्ति किस सूत्र से हुई है? तो किस सूत्र से हुई है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यस्य च भवेन लभव लक्षणम। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, अनुक्त कर्ता में कौन सी विभक्ति होती है? तो कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया विभक्ति होती है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, कर्णभार कर्णभार रूपक किसकी रचना है? तो किसकी रचना है? भास की रचना है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है आपका कि कर्णस्य दानवीरता पाठ में ब्राह्मण वेश में कौन प्रवेश हुए थे? तो आपका शक्र प्रवेश हुए थे, ब्राह्मण भेष में शक्र आए थे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं, कर्ण सर्वप्रथम शक्र को क्या देना चाहा था? तो गाय देना चाहा था। ठीक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सबसे पहले बोला था कि गाय देते हैं, हजारों गाय देते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं, कर्णस्य दानवीरता पाठ में पाठ में न दा दात्वयम न दात्वयम किसकी उक्ति थी? तो शक्र बोलता था कि न न नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, न दात्वय न दात्वयतम, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन इकतीस हो जाएगा, इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि संबोधने च सूत्र में प्रथमा विभक्ति किस वाक्य में है? तो किस वाक्य में है? तो हे मोहन, हे मोहना पुस्तकम पठ। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखते हैं, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, किस पद में किस पद में अ अ उपसर्ग है? अ उपसर्ग है तो अवकाश हो जाएगा, अवकाश में। ठीक, क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखते हैं, तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि माता पद का मूल रूप क्या है? तो माता पद का मूल रूप मातृ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, अस्मद शब्द में प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अहम है। तीतंती सीथथ आमी आवा आम, तो ये हो जाएगा स तौते त्वम ज्वम जुयम अहम, तो वही अहम मतलब मैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि जही किस धातु का रूप है? तो जही जो है हन धातु का रूप है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं। इसमें हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कुछ दिखा देंगे, जो कि आप कॉपी पे लिख के मॉडल पेपर से लिख लीजिएगा उसका आंसर, और हो सके तो कमेंट कीजिएगा, हम उसका अगला वीडियो में पूरा सब्जेक्टिव का सॉल्यूशन हम आपको दे देंगे। सॉल्यूशन लिख लेंगे कॉपी पे, आपको प्रोवाइड करवा देंगे। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं, दा धातु के लिट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का रूप कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा दायत, दास्यामी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भक्ष भक्ष भक्षक से कौन सा पद बनेगा? तो इसका कौन सा पद बनेगा? भक्षण बनेगा, ठीक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखते हैं, जल्दी जल्दी आप क्वेश्चन करवा देते हैं आपको सौ क्वेश्चन, ठीक। सौ क्वेश्चन को आपको वर्क है, आपको करना क्या है, पूरा कॉपी में लिख लेना है, ठीक। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, लिखन पद किस किस प्रत्यय से बना है? तो आपका कत प्रत्यय से बना है, ठीक। उनचालीस है, मटयत मयट प्रत्यय किस पद से बना है? तो आपका हो जाएगा जल, जल जलम यम से बना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं। चालीस नंबर क्वेश्चन है कि इंद्र का स्त्रीलिंग रूप क्या है? इंद्र का स्त्रीलिंग रूप इंद्रानी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर इकतालीस हो जाएगा, व्याघ्रपति कथा में दान धर्मादिक चरतु भवान किस, किसका कथन है? तो किसका कथन है? तो ये आपका हो जाएगा वाक्य कथन था, ठीक। ये कहानी आप पढ़ लीजिएगा, इसमें से ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन आता है, ठीक। व्याघ्रपति कथा जो है। चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीस देखते हैं। वैसी प्रथमे सूत्र से डीप प्रत्यय किस, किस शब्द में हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी किशोरी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखते हैं, मृदु मृदु जोड़ तल से कौन सा पद बनेगा? तो मृदुलम बनेगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखते हैं, अनियर अनियर प्रत्यय किस शब्द में, किस पद में बना है? तो ये आपका हो जाएगा चिंतितम, चिंतितम ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखते हैं, मनुष्य त्वम में कौन सा तद्धित प्रत्यय है? तो इसका हो जाएगा त्व हो जाएगा, ठीक। जो आपका प्रत्यय होता है वो पीछे होता है, तो मनुष्य जोड़ त्व, तो मनुष्य जोड़ त्व तो त्व हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर छियालीस देखते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि लोभ के, लोभ के दुष्परिणाम का वर्णन किस पाठ में है? तो किस पाठ में है? तो व्याघ्रपथी कथा में है, ठीक। लोभ के चलते उसका जान चले जाता है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखते हैं, हितोपदेश कैसा ग्रंथ है? तो हितोपदेश बाल कथा ग्रंथ है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखते हैं। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, किस शब्द का रूप तीनों लिंगों में एक समान होता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा युष्मद। क्वेश्चन नंबर उनचास देखते हैं। उनचास नंबर क्वेश्चन है, किस पद में अनु उपसर्ग नहीं है? अनु उपसर्ग नहीं है, तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी हो जाएगा अन्य में, ठीक।
क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन, हितोपदेश के रचनाकार कौन है? तो हितोपदेश के रचनाकार नारायण पंडित हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे पचास क्वेश्चन कर लिए तो पचास का ही आंसर आपको देना रहता है, ठीक। और पचास क्वेश्चन और बचा तो इसको भी हम पूरा के पूरा देख लेते हैं, क्योंकि आपको मेन एग्जाम का टेंशन है, ठीक। मेन एग्जाम के लिए आप पढ़ रहे हैं तो पचास क्वेश्चन को और भी आप पढ़ लीजिए ठीक से, एकदम ध्यान से, कॉपी में लिखते हुए रहिएगा, पूरा को पॉज कर करके लिख लीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखते हैं, मंदाकिनी वर्णम पाठ में पाठ में राम किसको मंदाकिनी नदी नदी दिखा रहे हैं? तो कि, कि, किसको दिखा रहे थे? तो सीता को, हे सीते हे सीते करके दिखा रहे थे, ठीक। क्वेश्चन नंबर बावन देखते हैं। बावन नंबर क्वेश्चन है, मंदाकिनी में कौन स्नान करते हैं? तो ये आपका ऋषि नग ऋषिगण स्नान करते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखते हैं, मंदाकिनी वर्णम पाठ में कुल कितने पद हैं? तो कुल कितने पद हैं? तो ये आपका दस हो जाएगा, दस कुल, कुल दस पद हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौवन देखते हैं। चौवन नंबर क्वेश्चन है कि मनुष्य मनुष्य ऊर्ध्व वाहन बाहव नियमात उपतिष्ठन्ते, तो ये हो जाएगा, खाली स्थान में भरना रहेगा तो राजनम हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर पचपन देखते हैं। पचपन नंबर क्वेश्चन है, स्वामी स्वामी दयानंद के गुरु कौन थे? तो स्वामी दयानंद के गुरु गुरु कौन थे? तो बिरजानंद थे, ठीक। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था? तो स्वामी दयानंद का जन्म अठारह सौ चौबीस में, option number C. Question number संतावन देखते हैं, स्वामी दयानंद की शिक्षा किस भाषा में आरंभ हुई? तो किस भाषा में? तो संस्कृत भाषा में आरंभ हुई थी, ठीक। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखते हैं, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है? तो स्वामी दयानंद है, ठीक। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखते हैं, जल्दी जल्दी सौ क्वेश्चन को कर लेते हैं। राम प्रवेश राम के परिवार में कितने लोग थे? तो कितने लोग थे? तो ये आपका चार लोग थे, ठीक। क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं। साठ नंबर क्वेश्चन है, उद्योगिन पुरुष सिंह मुपैती लक्ष्मी युक्ति चरितार्थ किस पाठ में हुई है? तो आपका कर्मवीर कथा में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखते हैं। इकसठ नंबर क्वेश्चन है कि राम प्रवेश राम किस परीक्षा में विश्वविद्यालय में प्रथम स्थान प्राप्त किया था? तो ये आपका स्नातक परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया था, ठीक। क्वेश्चन नंबर बासठ हो जाएगा कि प्रशासन प्रशासन ने भीखन टोला में एक कोस की दूरी पर क्या स्थापित किया था? तो क्या स्थापित? प्राथमिक विद्यालय स्थापित किया था एक कोस की दूरी पर, ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखते हैं कि सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि अंतरा अंतरेण युक्ते सूत्र का उदाहरण है, तो ज्ञान अंतरेण न मोक्ष, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखते हैं, जीवनस्य चरित्रम का समस्त पद क्या होगा? तो समस्त पद जीवन चरित्रम हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखते हैं। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, चतुरानन किस समास का उदाहरण है? तो बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखते हैं, किस स-, किस समास का प्रथम पद संख्यावाचक होता है? तो द्विगु शब्द का सं-, प्र-, संख्यावाचक होता है। जो पिछला वीडियो देखे थे उनको हम बताए थे, पूरा चारों ऑप्शन का बताए थे, ठीक। द्वंद्व समास का दोनों पद प्रधान होता है, ठीक। और बहुव्रीहि का कुछ विशेष अर्थ निकलता है, कुछ विशेष अर्थ निकलेगा, जैसे कि ए, कुछ कह सकते हैं कि क्या, जिसे में दशानन, दशानन का विशेष अर्थ क्या निकलता है? इसमें रावण, ठीक। पीताम्बर, ठीक, पीताम्बर का विशेष अर्थ क्या निकलता है? तो जो पीला वस्त्र पहनता है विष्णु भगवान हो जाएगा, ठीक। और कर्मधारय का कर्म बताएगा, ठीक। अव्यय भाव रहता है तो आगे अव्यय रहता है। तो ऐसे ही सभी को याद रखिएगा, क्योंकि कोई भी आपको पूछ सकता है, ठीक। मेन एग्जाम जो आपका फरवरी में होगा 2024 में। चलिए 67 देखते हैं, राजा जो श्री की संधि, संधि क्या होगी? तो इसका हो जाएगा राजर्षि हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 68 देखते हैं। 68 नंबर क्वेश्चन है कि संस्कृतम में कौन सी संधि है? तो ये आपका व्यंजन संधि, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 69 देखते हैं। 69 है, नरक में नरक कितने द्वार है? तो नरक के 3 द्वार है, काम, क्रोध, लोभ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 70 देखते हैं। 70 नंबर क्वेश्चन है, रूप की रक्षा किससे होती है? तो मृजिया से होती है, साबुन से, साबुन सरफ से होती है। क्वेश्चन नंबर 71 देखते हैं, सतत प्रियवादी लो, लोग होते हैं तो दुर्लभ होते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 72 देखते हैं। 72 नंबर है, अनर्थ का नाश किससे होता है? अनर्थ का नाश पराक्रम से होता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 73 है, 73 नंबर क्वेश्चन है, सीमंतोन्नयन संस्कार का प्रयोजन क्या है? तो गर्भवती की प्रसन्नता, option number B. Question number 74 देखते हैं। 74 नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय जीवन दर्शन का महत्वपूर्ण उपादान क्या है? तो इसका हो जाएगा संस्कार हो जाएगा। संस्कार कितने होते हैं कमेंट करके आप बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 75 देखते हैं, केशांत संस्कार कहाँ होता है? तो केशांत संस्कार गुरुगृह में होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर एक छिहत्तर देखते हैं, 25 क्वेश्चन मात्र और बचा है, बस उसको पूरा को देख लीजिएगा। संस-, अगला देखते हैं, संस्कार कितने प्रकार के होते हैं? तो संस्कार टोटल 5 प्रकार के होते हैं, ठीक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं। 77 नंबर क्वेश्चन है आपका कि स्वर्गा पवर्गा पद दमार्गभूत देश कौन सा है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा भारत। क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं, हमारी मातृभाषा कैसी है? तो हमारी मातृभाषा कैसी है? तो ये आपका वत्सला हो जाएगा, निर्मला और विशाला, ये तीनों हो जाएगा, ठीक। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 79 देखते हैं। 79 है, गांधी दर्शन से प्रभावित रचना कौन सी है? तो कौन सी रचना है? सत्याग्रह ग्रह गीता हो जाएगा, ठीक।
क्वेश्चन नंबर अस्सी देखते हैं, कंपन कंपन राय का समय क्या है? तो कंपन राय का चौदहवीं शताब्दी था। क्वेश्चन नंबर इक्यासी देखते हैं, लौकिक संस्कृत साहित्य की कवित्रियों में प्रथम प्रथम कल्पना कौन है? तो प्रथम कल्पना कौन थे? तो विजय विजयांका था, ठीक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयासी देखते हैं, ऋग्वेद में कितनी मंत्र दर्शनवती ऋषिकाओं का उल्लेख है? तो ये आपका हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरासी है, रविंद्र का सही संधि विच्छेद होगा तो रवि जोड़ इंद्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौरासी देखते हैं, चौरासी नंबर क्वेश्चन है, अन्यायम में कौन सा समास है? तो अन्यायम में कर्मधारय समास है, ठीक। क्वेश्चन नंबर पचासी देखते हैं, जल्दी से सौ क्वेश्चन खत्म करते हैं। पचासी नंबर क्वेश्चन है कि आरक्षी लुंठकात त्रायते किस सूत्र का उदाहरण है? तो ये आपका हो जाएगा वारणार्थमी मिस्पित हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर छियासी देखते हैं, छियासी नंबर क्वेश्चन है कि उभयतः उभयतः अवयव के योग में कौन सी विभक्ति होती है? तो ये आपका तृतीया विभक्ति होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन देखते हैं, अत्यधिक अत्यधिकम में कौन सा उपसर्ग है? तो उपसर्ग हम बताए थे, उपसर्ग आगे लगता है, प्रत्यय पीछे लगता है, ठीक। तो उपसर्ग अत्यधिकम, अत्यजोर अतिजोर धिकम, तो अति हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर एटी एट देखते हैं, आलस कथा पाठ में मिथिला का मंत्री कौन था? वीरेश्वर था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटी नाइन देखते हैं, आलस कथा के लेखक कौन है? तो आलस कथा के लेखक विद्यापति हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखते हैं, तक तकर्त्य यस्मी यदस्मिन गृहे अग्निल्योंस्ति किस आलसी की युक्ति है? तो ये आपका हो जाएगा प्रथमा की। क्वेश्चन नंबर अब केवल दस क्वेश्चन बचा है, ठीक। कमेंट करके आप बताइएगा क्वेश्चन आपको कैसा लगा, और टोटल आप डिस्ट्रिक्ट का भी कमेंट कर दीजिएगा टोटल बच्चे, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन है, देखते हैं, वरही का अर्थ क्या होता है? ठीक, वर्णम का अर्थ क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आग। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू देखते हैं, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो गुरुद्वारा, ठीक। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखते हैं, तिरानवे क्वेश्चन है, पटना नगर की पालिका देवी कौन है? तो पटन देवी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, पाटलिपुत्र पटना के नाम से कब प्रसिद्ध हुआ? तो आपका हो जाएगा मध्यकाल में। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखते हैं, पंचानवे नंबर क्वेश्चन है कि दधि दधि शब्द का रूप किसके समान चलेगा? तो अच्छी के। क्वेश्चन नंबर छियानवे देखते हैं, छियानवे नंबर क्वेश्चन है, अच्छेयु पद में कौन सी धातु है? तो ये आपका हो जाएगा गम धातु है, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन देखते हैं, भू जोड़ तुमुन में कौन सा अवयव बना है? तो भू भवितुम बना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट है, नाइन्टी एट है, किस पाद में ठक प्रत्यय है? तो ये आपका सामाजिक में ठक प्रत्यय है, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी देखते हैं, न, न, नारी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? नारी में डिप प्रत्यय है, ठीक। क्वेश्चन नंबर सौ देखते हैं। सौ नंबर क्वेश्चन है, भवती में धातु है तो भन धातु है, ठीक। अभी हम सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको दिखा देते हैं, ठीक। सब्जेक्टिव क्वेश्चन दिखाने से पहले हम बता देते हैं कि सभी सब्जेक्ट का जो वीडियो है डाला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आप उसका लिंक है, तो playlist के में जाके देख लीजिएगा पूरा वीडियो, ठीक। आपका पूरा वीडियो, आप पूरा क्वेश्चन को आपको कॉपी में लिखना है और कॉपी में लिख के कमेंट में लिख दीजिएगा कि हाँ हम कॉपी में लिख लिया, और पूरा को याद कर लीजिएगा। मेन एग्जाम में इससे बहुत क्वेश्चन लड़ने वाला है, तो मेन को एग्जाम में बहुत क्वेश्चन लड़ेगा, तो कमेंट करके बताइएगा आपका कितना क्वेश्चन इससे हेल्पफुल हुआ था, ठीक। सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको दिखा देते हैं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम इसी प्रकार से आपका जो फाइनल एग्जाम होगा उसमें आएगा, ठीक। तो चलिए दिखा देते हैं आपको, पूरा क्वेश्चन को आपको लिख लेना है। देखिए आपको पहला क्वेश्चन आपको ऐसा ही आपको मिलने वाला है, ठीक। इसको लिखना होगा, पढ़ना होगा और ये दोनों दोनों को एक पद में उत्तर देना है, केवल एक पद में उत्तर आपको दे देना है, एक लाइन नहीं लिखिएगा, ठीक। फिर आपको एक लाइन में उत्तर देना होगा पूर्ण वाक्य में, ठीक। देख लीजिए दो क्वेश्चन रहेगा, ठीक। ये आपका चार मार्क्स का रहेगा, ठीक। और एक क्वेश्चन आपका रहेगा इसका शीर्षक लिखने के लिए एक, एक नंबर का, ठीक। ऐसा ही अथवा में रहेगा, ये इसका आंसर दीजिए या अथवा वाला इसका आंसर दे दीजिए, ठीक। और फिर एक और ऐसा ही क्वेश्चन रहेगा, दो क्वेश्चन रहता है ऐसा ही, और एक क्वेश्चन में दो अथवा रहता है, यानी चार क्वेश्चन रहेगा जिसमें से आपको दो बनाना होगा, ठीक। और देखिए आठ आठ मार्क्स का क्या आपको क्या है कि दो प्रश्नों का उत्तर दे। पहला है मित्र पर आपको निबंध लिखना पड़ेगा, ठीक। अवकाश पत्र के लिए अपने मित्र के विवाह समारोह में सम्मिलित होने के लिए दो दिन के अवकाश के लिए विद्यालय प्रधान को एक आवेदन संस्कृत में लिखें, ठीक। और ये दोनों में से, चारों में से दो का आंसर आपको देना होगा, ठीक। सब्जेक्टिव हम ऊपर से दिखा देते हैं। देखिए एक आपको इसमें से आपको आएगा सात में, सात वाक्यों में अनुच्छेद लिखने के लिए लिख दीजिएगा, हम दिखा देते हैं। ये सब का आपको अनुवाद करने के लिए आएगा, दस में से आठ को अनुवाद करना होगा। इसका आपको क्वेश्चन देख लीजिए, आप यदि कहानी पढ़े हैं तो पूरा क्वेश्चन को आप लिख के आप इसका आंसर दीजिए, तब हम मानेंगे कि हाँ आपकी कहानी पढ़ दी। देखिए यहाँ पे टोटल क्वेश्चन हम करवा दिए। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा और पूरा आके पूरा क्वेश्चन आप अपने कॉपी में ज़रूर लिखिएगा। ये, ये काम तो आप पहले ही कीजिएगा, सबसे पहले पूरा कॉपी का कॉपी में आपको लिख लेना है और सबका आंसर के साथ आपको रट लेना है, ठीक। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।